नमस्कार मैं एस्ट्र गुरू मगेंदर चौधरी एस्ट्र लॉजर वास्तुप कंसल्टेंट एंड दस महाविद्या गुरू स्वागत करता हूँ आपका आज की इस एपसोर्ड में जो की है दोजार चौबिस के अंदर जनवरी मंत्का जो राशी पुरू दोस्तो आज की जो हमारी राशी है वह धनु राशी जब आपने इस जो वीडियो को देखना है तो अब आपने अपने लगन को देखना है यह जो प्रेडिक्शन है वह लगन के वेस्पे हैं ना कि चंदर राश सबसे पहले अगर आपकी जनम पत्री में लगन के अंदर नौ अंक लिखा है तो आपका जो लगन है वह धनु अव लगनेश आपकर बनता है ब्रहस्पती ऐसे वक्ति जो है बहुत बद्धिमार रहते हैं विवेकी होते हैं समस्दार होते हैं अगनी तत्व की राशी है चर किता पसंद नहीं करते हैं पार्टी करना घूम ना फिरना उन्चाई पर जाना मान सम्मान की बहुत फिकर होती है कोई अगर इनका इंसल्ट कर देता है तो यह बहुत जल्दिश से नराज हो जाते हैं अगर इज्जित करके इंसे आतने की प्राण तक भी मांग सकते हैं ठी से पहले बात करते हैं आपके स्वास्था के लिए कि आपके लगन के अंदर अभी जो है बुद्ध और मंगल ग्राजमान के लिए बहुत उत्तम है आपके लिए और लगनेश जो ब्रहस्पती है वो पंचमस्थान में बैठा हुआ है बाकी स्वास्था आपका बिल्कुल बढ स्वास्थान में बैठा हुआ है तो इसके लिए आपने करना क्या है इसके लिए आपने ब्रहस्पती वार के दिन राम मंदिर के अंदर पुजारी के जो कपड़े होते हैं दोती कुर्टा गंचा उसका आप जो है पीले रंके का शिर से गुमा के साथ बार ब्रहस्पती के इसका जाब करते हुए आपने राम मंदिर में दान दे देना है साथ में जो है एक किलो बेशन के लड़ू भी आप सड़ा रहे हैं इससे आपको बहुत आराम रहे हैं अब हम बात करते हैं आपके सेकिंड हाउस यह आपके धन कुटम ठीक है और परिवार की स्थिति के वार सब्सक्राइब करेंगी आपके छोटे भाई बहने आपके कोब सपोर्ट करने वाले हैं अगर आप उनको यूज करते हैं तो आपका भगे आपका साथ देगा जरूज तो आप स्टॉक मार्किर में पैसा लगा सकते हैं गोल्डन टाइम आपका चलाओ एगा अब हम बात करत जबते हैं आपके थर्ड हाउस के निए हाउस आफ करिज कमिनिकेशन एंड कॉन्फिनेस का थर्ड हाउस में शुवराशी का श्री बैठा हुआ है पॉन्फिनेस आपका बड़ा चड़ा रहेगा प्राकरमी आप बहुत रहेंगे बहुत मेंनत करेंगे और इससे आपको को सब्सक्राइब करेंगे और इलेमंथ हाउस पे उच्च की दिश्टी से टाली हुई है तो फॉरंग डिशिन से भी आपको बहुत फाइदा होने वाला है धन्म के नएने आयाम आपके सामने आएंगे दूर के लोगों के साथ मिलीग गसे फॉरन से बिजनस भी आ सकता है तो आपने इसको उट्लाइज करना है अब हम बात करते हैं आपके फोर्थ हाउस के नि हाउस ऑफ मदर मेंटल पीस मकान वहन गारी बंगलागा सबसे इंपॉर्टेट हाउस में से एक है इसमें आपके अभी नीच का रहू गाठा हुआ है तो आपको हाट की इसूज हो सकती है दिल की समस्या को इनकुई आपको हो सकती है फेफडों में आपके इंफेक्शन हो सकता है ट्यूबर क्लोसिस से बचना है आपको स्मोकिंग नहीं करनी है अगर आप करते हैं छोड़ दीजिए पान तबाको गुटका वह आपने नहीं खाना है ठीक है इसके साथ साथ आपको मेंटल स्ट्रेस रह सकती है आपको कोई फोबिया हो सकता है अगर आपकी जनम पत्री में भी राहू फोर्थ हाउस में नीच का बैठा हुआ है तो इस समय ये गोचर आपके लिए बहुत नुट्सान देने वारा है आपको एक तरह से पागलपन ही आ सकता है ठीक है तो लग आपको पुखराज जरूर धान करना चाहिए तो एक साल तक पुखराज जो है ब्रहस पती आपको खूब सपोर्ट करेगा और कहीं न कहीं आप इस सिच्विशन को बैलस आउट कर पाएगा दूसरा अगर ब्रहस पती उत्तम स्थिति में नहीं है तो आपको ब्रहस पती को स बुखवान जरू के सथ्रुट्र का लगाता करना चाहिए ब्रहस पती वारं कापको प्रत करना चाहिए इस से आपको काफी लाव रह कर तक जब तो रहु यहां बैठा है ना तो पलड करीदें ना मकार फिर दें आपको बहुत भूसान हो जाएग दस्के चीटिंग आप से इसक्ति यह इपको प्रॉड आपके साथ हो सकता है जो जो मालिक है वो लीकल ओनर ना हो रॉड हो सकता है तो आपके पैसे मर जाएंगे औ ठीक है तब आप ये काम सब कारे कर सकते हैं अभी वो काम मत करें अब हम बात करते हैं हाउस अफ लव रोमांस एजुकेशन और इंटेलिजेंस पुरु जन्म के पुन्य का है ठीक है फिफ्थ हाउस में अभी आपके गुरु विराजमान है पहंचनस्थान में बहुत तमस्ति से तो आप कर लिजिए वह आपके लिए बहुत बढ़ी रहेगी मैं के बाद जब गुरु आपका सिफ्थ हाउस में गोचर कर जाएगा तब आपकी इस्तिति जो है खराम होने वाली है आपका लवर आप से दूर जा सकता है अगर पॉसिबिलिटी है तो मैं से पहले-पहले मिलने वाला है ठीक है अब हम बात करते हैं सिफ्थ हाउस की यानि हाउस आप विजिस एनिमीज एंड पॉर्ट किसिस शिक्स हाउस का फालोड बनता है शुक्र बैठा बार्वे स्थान तो जिन वक्तियों का भी पॉर्ट के चला हुआ है उनको अभी जेल योग बना हुआ ह यह नहीं आपको जेल हो सकती है अगर पॉसिबिलिटी है तो अपनी जो है हीरिंग को को इन तारिक को आप टाल दें उन्नीस तारिक के बाद आपको जो है उसमें फैदा मिल जाए आप शायद बज जाए उतरे दांड़ से जीतना आपको मिलना चाहिए ठीक है इसके साथ सा सब्सक्राइब ही आगे रलेशन्शिप में जाए अब हम बात करते हैं सेमन्थ हाउस के निहां सब्सक्राइब पार्टनर्शिप आपका फोर्थ हाउस का लोड है बुद्ध है वह बैठा है लगन के अंदर बहुत बढ़ी अस्तिति में है अगर आपकी शादी नहीं हो रही है तो आपकी शादी होने वाली है इस समंथ में अगर आप शादी करना चाहे तो आपके लिए बैस्ट रहेगा आपकी लाइफ अपको घुब बैस्ट करने वाली को आपको कुछ करें आपका बिजस पा आपको सपोर्टकरेगा आ बजञेस में पाटनर में जावरो को उख सकते हैं प्यसे इन्वेस्ट कर सकते हैं आपके लिए फायदेमंद रहेंगे ठीक है कि क्शंटनल अु strongest हूं या फिर कोई मीडिया का इंडस्ट्री आप खोल सकते हैं मीडिया हॉप सब्सक्राइब अगर उत्तम स्थिति में आपकी जिन्म पत्री में बैठा हुआ है तो आप बुद्ध का पन्ना डाले इससे आपके प्रॉफिट जो है अगर आपको अपने बुद्ध किस्थिति के बारे में नहीं पता है तो आप हमसे अपॉइंट में लेके जो है अपनी जिन्म पत्री का अनलीजिस करवा सकते हैं तो आपको बता जे जाएगा कि आपको पन्ना धान करना है या फिर बुद्ध के बीज मंत्र या फिर उसके स्त चंदरमा जो है वह जो है एक अनस्टेबल प्यानेट है तो इस हाउस के लिए आप जो है अनस्टेविल्टी बहुत करते हैं चंदरमा भी आपकर रहों के साथ फोर्थ हॉस में बैठा हुआ है तो आपको अगर प्लॉट में पैसा लगाते हैं तो आपका वेस्ट चला है जब आपका चंदरमा मेश्राशी में गोश्र कर जाएका तब आप यह कर सकते हैं ठीक है अब हम बात करते हैं नाइन्थ हाउस की एनि हाउस अफ लग लेशन शिप फादर हाई रजिपकेशन लॉट ट्रेबल्स एंड रिलिजन आपका चो नाइंथ हाउस का लॉड है व आपको बहुत खायदा होने वाला है ठीक है मैडिसन के सेक्टर में आप स्टॉक मार्कर में पैसा लगा सकते हैं ठीक है वुड्स के सेक्टर में आप यह लकडी का जो वेपार है उसमें आप इंवेस्टमेंट कर सकते हैं ठीक है और कोई कंसल्टेंसी फर्म है किसी प्रकार लिए आप वहां पर आपके लगन में होसे चेपर करेगा आपको आने वाले लकम से से मिने तक पर के तु वहां पर नीज का बैठा हुआ तो फादर की सेथ खराब रह सकती है अगर आपके फादर स्मोकिंग करते हैं तो उनको रोकिए वरना उसके लिए वह उनके लिए बहुत जो है नुक्सान देख होने वाला है अब हम उसकी बात करते हैं कि वह जॉब के ब वाले हैं वह आपकी चूगली करेंगे आपकी पीट पीछे आपकी निंदा करेंगे जिससे आपका बॉस आपके एंटी हो जाएगा तो आपने इस तितिने बॉस से आर्गिमेंट्स नहीं करने हैं आपने पेशेंस रखनी है और इस बात का पता लगाना है कि बॉस आप से नराज क्यों है फिर एविडनेस कठी करनी है और बॉस के सामने प्रोड्यूस करनी है कि आप बेकसूर है इससे क्या होगा बॉस जो है आपके फिवर में आ जाएगा और जो आपके खिलाफ उनको बढ़काते हैं वह उनसे एंटी हो जाएगे और आपकी सुनवाई वहां पर ह जाएगी फिर भी अगरस्तिती बहुत ज्यादा खराब है तो आपको केतु शान्ति कर वानी चाहिए आपको बुद्ध का पन्ना भी जूर दहन करना चाहिए ठीक है पन्ना आप धान कर सकते हैं नहीं इसके लिए आप अपनी जन्व पत्री का अल्सिस करभा सकते हैं यह के बड़े भाईवाई से जगड़ा हो सकता है, आप उनके साथ किसी कोड केस में उड़े सकते हैं, वो आपका नुपसान कर सकते हैं, वो आपका पैसा भी मार सकते हैं, आपका जो नेट वर्क है वो भी आपका पैसा खराब कर सकता है, तो अपने फ्रेंड सरकल में पैसा blindly मत इन जो सकते हैं आप फॉरन के अंदर डील कर सकते हैं कुछ पैसा आप कमा सेपके खास करके लेड़ लेड़ी आईटंस के अंदर ठीक लखिज़ि अंदर डायमेर्पड बिजनस के अंदर जैन स्टोन का जो बिजनस अंदर भी यह सारा मोटा-मोटा जो लिए बता दिया है जमर अगर आप किसी गंभी समस्या से जूज रहे हैं तो उसके लिए भी आप उपाय हमसे करा सकते हैं अगर आपको आपको आराम मिलेगा हम हंडर्ड प्रिसेंट बनीक गरेक्टी भी देते हैं तो अगर आपको फल ना में अगर निश्चित समय के अंदर तो आपका पैसा वापिस कर दे जाता है इसके साथ में मुर्गेंदर चौधरी आपसे अब इजाज लेता हूं गोड़ ल झाल